Hello students, welcome back. आज हम करने वाले हैं chapter 15 that is our environment, और जिसके हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। आज हम डिस्कस करेंगे blue box question as well as exercise question, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is trophic level, give an example of food chain and state the different trophic level in it, ठीक है। ट्रॉपिक लेवल की डेफिनेशन क्या होती है, कुछ फूड चेन के एग्जाम्पल देने और उसके अंदर डिफरेंट ट्रॉपिक लेवल हमें बताने हैं कि कौन सा फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल है, कौन सा सेकंड ट्रॉपिक लेवल है, ठीक है। तो उसका आंसर है the various steps in a food chain at which the transfer of food takes place is called as trophic level, ठीक है। ट्रॉपिक लेवल क्या होता है, वो डिफरेंट टाइप के स्टेप्स जहाँ पे क्या है ट्रांसफर ऑफ फूड या एनर्जी होता है उसको बोलते हैं ट्रॉपिक लेवल। फॉर एग्जाम्पल एक ग्रास लैंड के अंदर इस टाइप की एक जो फूड चेन है वो चलती रहती है, जैसे कि ग्रास को ईट किया इंसेक्ट ने, इंसेक्ट को ईट किया फ्रॉग ने, एंड फ्रॉग को ईट किया बर्ड्स ने, ठीक है, जो आपको नीचे डायग्राम के अंदर भी दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इस जो आपकी फूड चेन है इसके अंदर क्या है, जो ग्रास है ये रिप्रेजेंट करता है फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल को, ग्रास हॉपर रिप्रेजेंट करता है सेकंड ट्रॉपिक लेवल को, फ्रॉग रिप्रेजेंट करता है थर्ड ट्रॉपिक लेवल को और ईगल रिप्रेजेंट करता है फोर्थ ट्रॉपिक लेवल को, ठीक है। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो गया है। अब सेकंड क्वेश्चन है what is the role of decomposers in the ecosystem, ठीक है। ये मैंने जब आपको नोट्स बनवाए हैं उसके अंदर भी मैंने आपको अच्छे से बताया, यहाँ पे मैं आपको दोबारा से बता देती हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पेपर के अंदर आ भी जाता है। तो जो डिकम्पोजर्स हैं उनका इकोसिस्टम के अंदर क्या रोल है कि डिकम्पोजर्स क्या करते हैं, मेनली डिकम्पोज करने का काम करते हैं किस चीज़ को, जो डेड बॉडी है प्लांट्स और एनिमल्स को, तो वो हमारे लिए क्या एक क्लींजिंग एजेंट की तरह काम करते हैं, ठीक है। First point clear. Second point है decomposers also help in putting back the various element from which dead plants and animals are made, ठीक है। जैसे कि क्या कोई प्लांट और एनिमल है, ठीक है, वो किस चीज़ से मिले हैं, किस चीज़ से मिलकर बने हुए हैं, वो चीज़ क्या है वापस कहाँ चली जाती है, सॉइल में, एयर में और वाटर में, मतलब रीयूज़ हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है थर्ड पॉइंट कि वो रिसाइकलिंग में हेल्प करते हैं न्यूट्रिएंट्स की। और हमारा नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट है that is they decompose dead remains thereby providing space for new life to settle in the atmosphere. वो क्या करते हैं, जो डेड बॉडी है उनको डिकम्पोज कर देते हैं ताकि जो नई लाइफ है, जो नए ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस हो रहे हैं वो बायोस्फीयर में अच्छे से क्या है रह सके, सेटल डाउन हो सके, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चन आंसर थे पेज नंबर 260 के। अब हम चलते हैं पेज नंबर 262 पे, ठीक है। वहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है why are some substances biodegradable and some are non biodegradable, ठीक है, कि कुछ सब्सटेंसेस है जो बायोडिग्रेडेबल हैं और कुछ क्या है नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं, ऐसा क्यों, ठीक है। वो सब्सटेंसेस जिसको बैक्टीरिया, ठीक है, डिकम्पोज कर सकते हैं एनवायरनमेंट में अपने एक्शन के कारण, उनको बोलते हैं बायोडिग्रेडेबल, और जो ब्रेकडाउन नहीं होते उनको बोलते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल, ठीक है। तो अब इसका रीज़न क्या है, भी क्यों होते हैं ऐसे, कोई बायोडिग्रेडेबल और कोई नो, कोई नॉन बायोडिग्रेडेबल है, तो वो देखते हैं हम। The microorganisms like bacteria and other decomposer organism present in our environment are specific in their action, ठीक है, कि हमारे Environment के अंदर जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है वो सिर्फ अपने काम करने में क्या है, स्पेसिफिक है, ओके, कि एक पर्टिकुलर टाइप की चीज़ को ही वो क्या कर सकते हैं, ब्रेक डाउन कर सकते हैं। They break down the material और product made from natural materials that is say paper, but do not break down man made material such as plastic. ठीक है, तो उनके पास क्या पावर है कि वो सिर्फ जो आपके नेचुरल सब्सटेंसेस है जैसे पेपर हो गया, फ्रूट वेजिटेबल का वेस्ट हो गया, उन सबको क्या कर सकते हैं, वो ब्रेक डाउन कर सकते हैं। कोई ऐसी चीज़ जो इंसान ने बनाई है जैसे कि प्लास्टिक, उसको वो ब्रेक डाउन नहीं कर सकते। ठीक है, so it is the so it is due to the property of decomposer organism of being specific in their action that some waste material are biodegradable whereas other are non biodegradable. ठीक है, तो ऑर्गेनिजम्स के इसी प्रॉपर्टी के कारण क्या होते हैं, कुछ जो सब्सटेंस है वो बायोडिग्रेडेबल है और कुछ क्या है नॉन बायोडिग्रेडेबल। ओके, नेक्स्ट हम हमारा क्वेश्चन है second, that is give any two ways in which biodegradable substance would affect the environment. ठीक है, कोई ऐसे दो कारण बताओ जिससे बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस Environment को अफेक्ट करते हैं। तो कैसे करते हैं बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस Environment को अफेक्ट? फर्स्ट पॉइंट है biodegradable substance are decomposed by the action of micro organisms and decomposed material are recycled through geochemical cycle. ठीक है, तो वो क्या करते हैं, रिसाइकलिंग के अंदर हेल्प करते हैं। और सेकंड पॉइंट है these substance keep the environment clean, और ये क्या है, Environment को क्लीन रखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है अब सेम टाइप का क्वेश्चन है कि नॉन बायोडिग्रेडेबल हमारे Environment को किस तरीके से अफेक्ट करते हैं। ठीक है, तो जो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, जो गल सड़ नहीं सकते, वो क्या करेंगे, पॉल्यूशन कॉज करेंगे, they cause air water and soil pollution. और सेकंड है वो क्या करते हैं, बायोमैग्निफिकेशन कॉज करते हैं, और जो कहाँ पे जाके ख़त्म होती है, ह्यूमन के अंदर। ह्यूमन के अंदर क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा केमिकल सब्सटेंस को क्या कर देते हैं, वो पुट कर देते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट आ जाते हैं हम क्वेश्चन जो है पेज नंबर 264 पे। वहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है what is ozone and how does it affect any ecosystem. ठीक है, ओजोन क्या होती है, बेसिकली आइसोटोप है किसका, ऑक्सीजन का, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है, O three, that is it is molecule formed by three atom of oxygen at the higher level of atmosphere. Atmosphere के हायर जो अपर लेवल है वहाँ पे क्या है, ozone performs an essential function. वहाँ पे ओजोन क्या अपना असेंशियल फंक्शन परफॉर्म करती हैं। ये करती क्या है, it shields the surface of earth from UV radiation from the sun. ये क्या करती है, एक शील्ड, एक कवरिंग का काम करती हैं, किस चीज़ के लिए, अर्थ के लिए, ताकि अल्ट्रावायलेट जो रेडिएशन है जो सन से आ रही है वो अर्थ तक ना पहुँच सके। ठीक है, क्योंकि जो रेडिएशन है वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं किस चीज़ के लिए, सारे ऑर्गेनिजम्स के लिए, और अल्ट्रावायलेट रेज हैं जो क्या है, स्किन कैंसर भी कॉज करती हैं। ओके, नेक्स्ट है how can you help in reducing the problem of waste disposal, give any two methods. ठीक है, इसके मैंने आपको 5 डिफरेंट मेथड्स बताए हैं, उनके अंदर से आप कोई भी दो मेथड कर सकते हैं। नेक्स्ट है, अब इसका आंसर है रिसाइकलिंग कर सकते हैं हम मटेरियल को, ठीक है, कि उससे कुछ नई चीज़ बना लेंगे। और सेकंड मेथड है प्रिपरेशन ऑफ कंपोस्ट, हम क्या कर देंगे, उन सबको कंपोस्ट बना लेंगे, एक बड़ा सा खड्डा खोद के ग्राउंड पे, और उसके अंदर क्या है, सारे जो सब्सटेंस है बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है उनको क्या उसके अंदर डाल देंगे, और आफ्टर 90 डेज वो कन्वर्ट हो जाएंगे किसमें, कंपोस्ट में। ठीक है, यहाँ तक आपके थे बेटा blue box question.
अब हम आते हैं exercise क्वेश्चन पे, ठीक है। Exercise के क्वेश्चन है जो शॉर्ट है एमसीक्यू टाइप के, ये भी आपको करने ज़रूरी होते हैं क्योंकि इस बार जो पेपर का पैटर्न है वो पता नहीं किस टाइप का भी आ सकता है, तो उसमें एमसीक्यू क्वेश्चन भी आएंगे, ठीक है। देखिए first question, which of the following group contain only biodegradable item, ठीक है। इसके अंदर ए बी सी डी आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, उसके अंदर आपको बताना है इनमें से कौन सा ग्रुप है जिसके अंदर सिर्फ बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है। तो फर्स्ट के अंदर क्या है, ग्रास, फ्लावर और लेदर। लेदर क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है। नेक्स्ट है grass, wood and plastic, plastic non biodegradable है, ठीक है। थर्ड है फ्रूट पील्स, मतलब फलों के छिलके, केक और लाइम जूस, ये क्या है, सब बायोडिग्रेडेबल है। नेक्स्ट है केक, वुड और ग्रास, ये सब क्या है, बायोडिग्रेडेबल है। तो इसका आंसर क्या होगा सही, option C and D. Okay, next which of the following constitute a food chain, किन में से कौन सा है जो एक फूड चेन बनाता है, ठीक है। इनमें से कौन सी फूड चेन है, ग्रास को ईट किया किसने, गोट ने, और गोट को किसने ईट किया, ह्यूमन बीइंग ने, ठीक है। फर्स्ट के अंदर क्या है, मैंगो आया हुआ है, तो मैंगो क्या करता है, मैंगो तो कोई फूड चेन में नहीं आ रहा, ठीक है। नेक्स्ट है इसके अंदर जो एलिफेंट है, काउ को कभी एलिफेंट नहीं खाता, इतना हमें पता है, ठीक है। ग्रास को फिश नहीं खाती, ये भी हमें पता है। तो हमें इसका आंसर कौन सा ऑप्शन बी करेक्ट है, that is grass को ईट करता है गोट और गोट को ईट करते हैं ह्यूमन बीइंग। ओके, नेक्स्ट है question three, which of the following are environment friendly practices, ठीक है, कि हमारे Environment के लिए क्या चीज़ अच्छी है, कौन सी Environment फ्रेंडली प्रैक्टिसेस है। फर्स्ट है कि जब आप शॉपिंग पे जाओ तो आप कॉटन का बैग अपने साथ लेके जाओ, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट है अननेसेसरीली जो लाइट और फैन चल रहे हैं उनको स्विच ऑफ कर देना चाहिए, वेरी गुड। नेक्स्ट है कि आप अपनी मम्मा को बोलो कि आप उसको स्कूट आप वो आपको स्कूटर पे स्कूल छोड़ के जाए, उसके बजाय कि आपको अगर आपका घर पास है तो आपको क्या है पैदल आना चाहिए, ठीक है। तो ये तीनों क्या है Environment फ्रेंडली प्रैक्टिसेस है, तो इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, that is D, all the above. Okay, next है वही सेम क्वेश्चन एक बार और रिपीट हो गया, तो प्लीज़ आप इसको इग्नोर कर देना। नेक्स्ट है आप question four, what will happen if we kill all the organisms in one trophic level. अगर हम एक ट्रॉपिक लेवल पे सारे ऑर्गेनिज्म को मार दें तो क्या होगा। देखिए बहुत आसान सी बात है, क्योंकि ट्रॉपिक लेवल क्या है, एक से दो, दो से तीन, इस तरीके से क्या इंक्रीज होते रहते हैं, तो जो फूड चेन है उसका बैलेंस क्या है, खत्म हो जाएगा, ठीक है। देखिए जैसे हम suppose if the herbivores were killed, अगर हर्बीवोर्स को हम मार दे तो कार्निवोर्स तो कोई काम के ही नहीं है, कार्निवोर्स किस चीज़ को खाएंगे फिर, है ना, और वो क्या है, डाई हो जाएंगे। अगर कार्निवोर्स डाई हो जाएंगे तो पॉपुलेशन ऑफ हर्बीवोर्स हैं वो ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे, क्योंकि उनको कोई खाने वाला मिलेगा नहीं, और वहाँ पे क्या है एक अनसस्टेनेबल जो लेवल है वहाँ तक क्या है वो इंक्रीज हो जाएंगे। ओके, और अगर प्रोड्यूसर को ही मार दे, ठीक है, जो खाना बना रहा है अगर हम उसको ही मार देंगे तो न्यूट्रिएंट साइकिल है वो चल ही नहीं पाएगी उस एरिया के अंदर, है ना। नेक्स्ट है आप question number five, That will the impact of removing all the organism and trophic level be different for for different trophic levels, ठीक है। ये क्या कह रहा है कि अलग-अलग ऑर्गेनिज्म को अगर हम रिमूव करें अलग-अलग ट्रॉपिक लेवल में तो उसका असर भी क्या डिफरेंट होगा क्या? Can the organisms of any trophic level be removed without causing any damage to the ecosystem? क्या हम कोई, अ, मतलब ऑर्गेनिज्म को रिमूव कर दें और उसके इकोसिस्टम पे या ट्रॉपिक लेवल पे कोई असर ना हो, ऐसा कभी हो सकता है क्या? तो देखिए, yes, the impact of removing all the organism in trophic level be different. क्या इसमें पहले जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर दे रहे हैं कि आपके जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो हर ट्रॉपिक लेवल पे क्या अपना अलग रोल प्ले करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम प्रोड्यूसर को रिमूव करेंगे तो हर्बीवोर सर्वाइव नहीं कर पाएँगे और वो क्या है, या उनको दूसरी जगह पे माइग्रेट करना पड़ेगा या क्या इकोसिस्टम ही कोलैप्स हो जाएगा, बिगड़ जाएगा, ठीक है। अगर हर्बीवोर्स को रिमूव कर दें तो प्रोड्यूसर्स क्या हैं, बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाएँगे, ठीक है, और जो कार्निवोर्स हैं उनको अपना फूड नहीं मिलेगा। अगर कार्निवोर्स को रिमूव कर देंगे तो हर्बीवोर्स इंक्रीज हो जाएँगे, ठीक है, और वो क्या है, प्रोड्यूसर को डिस्ट्रॉय कर देंगे। अगर डी अगर डीकम्पोजर को ही रिमूव कर दें तो डेड एनिमल्स हैं वो क्या हो जाएँगे, इकट्ठे हो जाएँगे Environment में और बहुत ज़्यादा Environment में पॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या है, अगर डेड एनिमल्स को डिकम्पोज नहीं किया गया तो रिसाइकलिंग है जो न्यूट्रिएंट्स के वो क्या हो जाएँगी, ख़त्म हो जाएगी और सॉइल की फर्टिलिटी भी क्या है, रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। तो मतलब इन सब का ओवरऑल रिजल्ट क्या है कि जो, अ, अर्थ है उसके ऊपर जो हरियाली है, जो ग्रीनरी है वो भी ख़त्म हो जाएगी अगर ऐसा कुछ भी चेंजेस हुआ तो, ठीक है। तो अगर हमें अर्थ के इकोसिस्टम के जो बैलेंस है उसको मेंटेन करना है तो हमें सारे ऑर्गेनिजम्स क्या हैं, ज़रूरी हैं हर एक ट्रॉपिक लेवल पे, ठीक है। हम किसी को भी कभी भी बाहर नहीं निकाल सकते। ओके, नेक्स्ट है question number 6, that is what is biological magnification, will the level of magnification be different at different level of ecosystem, ठीक है। तो देखिए बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन मैंने आपको क्या बताया था कि जो हार्मफुल केमिकल सब्सटेंस है उनकी कंसंट्रेशन इंक्रीज हो जाती है जब वो एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में मूव करते हैं फूड चेन में, ठीक है, उसको बोलते हैं बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन, ठीक है। तो इसने बोला फिर आगे क्वेश्चन में कि जो आपके मैग्निफिकेशन का लेवल है वो हर लेवल पे जो ट्रॉपिक लेवल है उन पे अलग-अलग होता है क्या? तो यस, हर लेवल पे क्या है वो अलग-अलग ही होता है। सबसे ज़्यादा किसके अंदर होएगा, जो टॉप मोस्ट ट्रॉपिक लेवल है उसके ऊपर सबसे हाईएस्ट होगा। It would affect their biological process such as growth and reproduction etcetera, उन सबको भी क्या है वो अफेक्ट करेगा। Okay, now is question number 7, that what is the problem caused by non biodegradable waste that we generate, ठीक है, कि नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस जो हम पैदा करते हैं, जनरेट करते हैं, उससे क्या-क्या प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। The problem caused by non biodegradable waste are, first is If the quantity of non-biodegradable matter increases in the nature, then biomagnification of poisonous chemicals in our body increase. कि हमारे बॉडी के अंदर जो बायोमैग्निफिकेशन है पॉइजनस सब्सटेंस की वो इंक्रीज हो जाएगी और नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस क्या इंक्रीज होते रहेंगे, होते रहेंगे, होते रहेंगे और वहाँ पे क्या है इम्बैलेंस क्रिएट हो जाएगा पूरे पूरे इकोसिस्टम के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है if all the waste we generate is biodegradable will this have impact on the environment, कि हम जितने भी वेस्ट जनरेट कर रहे हैं उन सबको ही हम बायोडिग्रेडेबल बना देते हैं, उसका भी हमारे Environment पे कोई असर होगा या नहीं होगा, ठीक है। If all the waste generated is biodegradable, अगर सारे ही वेस्ट क्या हैं बायोडिग्रेडेबल हैं तो उसका भी हमारे Environment पे असर होगा। कैसे, कि उसको क्या करना पड़ेगा, हमें डिस्पोज ऑफ करना पड़ेगा प्रॉपरली, ठीक है। तो उससे क्या हो सकता है, जो आपके एयर वाटर सॉइल पोल्यूशन को हम क्या है काफ़ी कम कर सकते हैं, ठीक है। There would be less health problem, less health problem होगी और ह्यूमन क्या हो जाएगा, ज़्यादा डिजीज़ फ्री हो जाएगा, डिजीज़ नहीं होगी। But if it is not dispose of properly it will affect the environment adversely. Adversely मतलब बहुत बुरे तरीके से Environment को क्या है अफेक्ट करेंगे। अब नेक्स्ट है हमारा why is damage to the ozone layer is cause for concern, what steps are being taken to limit this damage, ठीक है। ये कहते हैं कि हमारे लिए जो ओजोन लेयर है वो एक चिंता का विषय क्यों है और उसको, उसका जो उसके अंदर जो छेद हो रहा है, ओजोन के अंदर होल हो रहा है, उसको कम करने के लिए क्या-क्या स्टेप उठाए गए हैं। तो बेटा ओजोन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आए उसके लिए मैंने आपको नोट्स के अंदर एक प्रॉपर पूरा पूरा पैराग्राफ लिखवाया हो गया है। ओजोन से रिलेटेड आपका कुछ भी आए तो आपके यहाँ उस पैराग्राफ में से देख के अपने अकॉर्डिंग कुछ भी लिख देना, ठीक है। इसके अंदर भी वही लिखा हुआ है। देखिए the damage to the ozone layer is cause for concern because if ozone layer in the atmosphere disappear completely then all the extremely harmful ultraviolet radiation coming from the sun would reach to the earth, ठीक है। अगर जो हमारा ओजोन लेयर है एटमॉस्फेयर से वो डिसअपियर हो जाए, गायब हो जाए, तो क्या होगी, हार्मफुल यूवी रेडिएशन हमारे तक आ जाएगी, अर्थ तक आ जाएगी। और अल्ट्रावायलेट रेडिएशन क्या करती है, स्किन कैंसर, स्किन कैंसर कॉज करेंगी एंड अदर एनिमेंट्स, एनिमेंट्स मतलब disease in human and man and animals and also damage था प्लांट्स को भी डैमेज करेगी, ठीक है। और इसको बचाने के लिए क्या किया गया था, in an attempt to protect the ozone layer the United Nations Environment Programme UNEP ने क्या किया गया था, एक एग्रीमेंट साइन किया गया था अमंग इट्स मेंबर कंट्रीज कि जो सी एफ सी प्रोडक्शन है उसको 1986 लेवल्स तक क्या है डिक्रीज किया जाए। ये मैंने आपको जब थ्योरी पढ़ाई थी तब भी अच्छे से आपको बताया था मैंने, ठीक है। तो ये आपके जो क्वेश्चन आंसर हैं चैप्टर वन Environment के उसके हो चुके हैं खत्म। Thank you.
That's all for today. I hope you have learned a lot. If you enjoyed the video, then like it, share this with your friends and subscribe to Dreamknowledge for more fresh content. Thank you.